नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। दिल्ली के नटवर लाल Arvind Kejriwal की मुसीबत बढ़ती चली जा रही है। वो क्यों? क्योंकि अब इसके और भी बड़े-बड़े जो प्लान थे, बड़े घर में रहने की हवस, अय्यासी की हवस, जिससे वो अंधा हो चुका था, अपने ही वादों को भूल गया, उसका पूरा प्लान, उसका पूरा कच्चा चिट्ठा दुनिया के सामने आ गया। अब तो एक और बात सामने आ रही है कि खर्च इतने नहीं हुए जितना कागजों में बताए जा रहे हैं। सिर्फ टीवी के ऊपर इसने एक करोड़ रुपए खर्च कर दिए और मालूम चल रहा है कि उसमें जो आरोप लगाया जा रहा है कि 50 लाख के आसपास ये खुद खा गया, वो भी डिटेल में दूंगा। लेकिन जवाब अब तक आम आदमी पार्टी की तरफ से नहीं आया। आप उनसे पूछेंगे आम, वो बताएंगे इमली। किसी शख्स ने अब तक आम आदमी पार्टी का कोई भी नेता ये नहीं कह रहा कि कागज झूठे हैं। ये कोई नहीं कह रहा कि Arvind Kejriwal के घर में जो पर्दे लगे हैं वो 8 लाख रुपए के नहीं हैं। कोई ये नहीं कह रहा कि 45 करोड़ रुपए खर्च नहीं हुए। सब इस बात से एग्री कर रहे हैं और Arvind Kejriwal ने अपने ट्वीट के जरिए ये एक्सेप्ट किया कि हां, इतने रुपए खर्च हो गए। लेकिन एक मेगलोमेनियक, एक नार्सिसिस्ट, आत्मकामी व्यक्ति जो इस बात को लेकर अपनी जगह पे खड़ा है कि हमने खर्च किए तो क्या हुआ, मेरी सरकार है, मैं दिल्ली का मालिक हूं, और इसलिए अपने बचाव में उसने एक ट्वीट किया। ट्वीट क्या किया? ट्वीट ये किया कि दिल्ली की जनता का बीजेपी को जवाब, Arvind Kejriwal के बंगले पर 45 करोड़ खर्च करने के विवाद पर क्या बोली दिल्ली की जनता। और किसी टीवी चैनल वालों का अपने लोगों से आपने कहलवा दिया और वीडियो जो है पब्लिक ओपिनियन का लगा करके आपने ये कह दिया कि जो Arvind Kejriwal खुद ट्वीट कर रहा है, ये ट्वीट Arvind Kejriwal का है कि Arvind Kejriwal के बंगले पे जो 45 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं उसको जनता का समर्थन है। मतलब ये तमाम आरोप जो लगाए जा रहे हैं वो बिल्कुल सही है, लेकिन ये तो कागजी बात हो गई।
कि जनता देगी जवाब, लेकिन इसका जवाब कौन देगा? जो कागज सामने आया है कि घर में आपने दस पचासी इंच की टेलीविजन सेट आपने खरीदा, घर में आदमी चार पांच, टेलीविजन दस, वो भी बड़े बड़े वाले। बताया जा रहा है कि टोटल तेईस टीवी का ऑर्डर किया गया है, लेकिन ये जो बड़े वाले हैं पचासी इंच, उसके स्पेसिफिकेशन आप देखिए इस कागज को पूरा स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है। ये पचासी इंच की फोर के एलईडी टीवी एक कोरियन कंपनी के हिसाब से ये सारी टेक्नोलॉजी दी गई है और जिसकी कीमत सवा तीन लाख रुपए है बाजार में। आगे आप देखिए कि इसके लिए एक टीवी की कॉस्ट क्या बताई गई है, दस लाख तैतालीस हजार डेढ़ सौ रुपए। और ये दस नंबर में खरीदा गया तो एक करोड़ से ज्यादा पैसे आपने खर्च किए, ये बिल ऑलरेडी पेड है। अब दिल्ली के एक्स सीएम मदन लाल खुराना साहब के पुत्र ने क्या ट्वीट किया, क्या आरोप लगाया गया? आरोप यही लगाया गया कि भाई कीमत कम और हर टीवी के ऊपर छह लाख रुपए इसने खा लिए, तो दस टीवी पे साठ लाख। भाई इतनी बड़ी बड़ी टीवी <laughs> चाहिए किस लिए? ऑफिस में लगा होता, बात समझ में आता पब्लिक के लिए। आपने ये सारा काम किया और जब आप कोई मांगता है तो कहते भाई प्रधानमंत्री मोदी, मोदी से बड़ी इसकी तुलना है। अब दिक्कत क्या है कि एक और जो खुलासा हुआ है जिसकी पूरी डिटेल हम अगले वीडियो में देंगे, वो ये समझ में आ रहा है कि ये चीफ मिनिस्टर का घर जो अभी चार एकड़ में फैला हुआ था, इससे ये सेटिस्फाइड नहीं था। ये सात एकड़ जमीन अपने लिए इसने अपने आसपास चुन लिए। आगे पीछे जो मकान थे उसमें जो अधिकारी, जो जजेस, जो लोग वहां पे सरकारी बंगले में जो लोग रह रहे थे, सबको इविक्शन ऑर्डर भी दिलवा दिया। और इन्हें सात एकड़ का बंगला चाहिए। मतलब जिस बंगले के ऊपर इसने सवाल उठा करके राजनीति शुरू की थी, वो तो एक एकड़ का भी बंगला नहीं था जिसमें शीला दीक्षित रहती थी। ये सात एकड़ में सीएम का घर नहीं, ये सीएम कॉम्प्लेक्स बनाना चाह रहा था। उसकी सारी डिटेल छन छन के आ रही है, कहां से इसने शुरुआत की और कहां पहुंच गया। दिक्कत क्या है कि तमाम चीजों में जो वो एक्सेप्ट कर रहा है, ये सारी चीजें जो बता रहा है, कहीं पर भी इन सवालों का जवाब नहीं मिल पा रहा। और इनफैक्ट कोई ये नहीं कह रहा कि ये जो तमाम आरोप लगाए जा रहे हैं, चाहे वियतनाम का वो मार्बल आया हो, इतनी महंगी फिटिंग्स लगाई गई हो, साढ़े चार लाख का जो है कमोड लिया हो, पर्दे आठ लाख रुपए के, इसके ऊपर वो कोई जवाब ये नहीं कह रहे कोई कि ये गलत आंकड़े हैं। सारा चीज बाकायदा एक्सेप्ट किया जा रहा है। और तो और बुरी खबर ये Kejriwal के लिए कि कल इसके चड्डा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये ऐलान किया था कि आज दिल्ली में वो एक बड़ा प्रदर्शन करने वाले हैं। बड़ा प्रदर्शन किस लिए? अपने कुकर्मों के लिए नहीं। प्रधानमंत्री का बंगला बन रहा है, प्रधानमंत्री ने कहा प्लेन लिया, प्रधानमंत्री ने ये किया, प्रधानमंत्री ने वो किया, प्रधानमंत्री के खिलाफ चोरी पकड़ी गई है तुम्हारी, you have been caught pants down, और आप प्रोटेस्ट करोगे किसी और चीज के लिए। और इसके लिए रात भर मीटिंग चलती रही कि लोगों को इकट्ठा करना पड़े, लेकिन उस मीटिंग में ज्यादातर एमएलएज आए नहीं, रिस्पॉन्ड नहीं किया। दिल्ली की जनता इसके साथ नहीं है। पंजाब फोन लगाया गया, भगवंत मान को कहा गया भाई लोगों को लेकर के आओ, कल प्रोटेस्ट करना है, अगर हमने प्रोटेस्ट नहीं किया तो ये तो बहुत ही बुरा हो जाएगा, हमारी चोरी पकड़ी गई है, इसको बदलने का, इसको छिपाने का एक ही तरीका है कि हम प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर हमला करें, लोगों को सड़कों पर लेकर के आ जाएं। मतलब मुख्यमंत्री स्वयं फिर से वो आंदोलन करेंगे। लोग ही नहीं आए, मामला खत्म हो गया। तो फिर बड़ी ही बेशर्मी के साथ एक ट्वीट आम आदमी पार्टी की तरफ से किया गया कि हम प्रधानमंत्री के खिलाफ आंदोलन करेंगे, लेकिन तारीख और जगह नहीं बताएंगे। मतलब ये कि Kejriwal का समर्थन, Kejriwal के इस कारनामों की वजह से Kejriwal के लोग ही इसका साथ छोड़ रहे हैं। जिस शख्स की वजह से यह सारा कुछ हुआ वो तिहाड़ जेल के अंदर है। अब जो खबर आ रही है कि यह सिर्फ घर का मसला नहीं है, यह ऑलरेडी इसने पास करा रखे हैं। क्या सीएम हाउस का एक पूरा कॉम्प्लेक्स सात एकड़ जमीन में यह एक भव्य सीएम कॉम्प्लेक्स बनाना चाह रहा था और उसके लिए तमाम कानूनी कार्रवाई की जा चुकी है, प्रपोजल पास किया जा चुका है और उसमें जो कंस्ट्रक्शन का काम जो किया जाएगा वो 300 करोड़ रुपए तक उसमें खर्च लगाया जाएगा। ये सारी चीजें अब दुनिया के सामने आ रही है और Kejriwal दुनिया के नजरों से बचकर कहीं और छिपे बैठे हैं। मसला को ट्विस्ट करने की कोशिश की जा रही है, रेसलर्स के साथ खड़े होकर रेसलर्स की बातों को ट्वीट करके और तरह-तरह की चीजें, वो बातें अपनी जगह पे हैं, ये शर्मनाक स्थिति है कि रेसलर्स जो हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और उनकी सुनवाई इस देश के अंदर में नहीं हो रही है। वो देश के गौरव हैं, सम्मान है, लेकिन वो कहानी अलग है और वहां पे किसी चोर उचक्कों को जाकर समर्थन देने की आवश्यकता नहीं है। इन पहलवानों के साथ, इन एथलीट्स के साथ देश की पूरी, पूरा समर्थन है। यहां जाकर Kejriwal अपने पाप को नहीं धो सकते, ट्विस्ट नहीं किया जा सकता इस मसले को। Kejriwal को यह जवाब देना होगा। पर्दों और इसकी बातें तो दूर चली गई, अब तो पैसा का मसला चल रहा है कि Kejriwal ने इसमें कमीशन खाए, उसके सबूत अब मिल रहे हैं। और ये जो सात एकड़ जमीन पे अपना बंगला बनाने की जो कोशिश की जा रही थी, उसके बारे में भी आम आदमी पार्टी को जवाब देना होगा। आंदोलन तो हो गया जो आज होना था, लोग आए नहीं, प्रोग्राम कैंसिल करना पड़ा। तो आगे देखना होगा कि Kejriwal के और भी क्या-क्या कारनामे दुनिया के सामने आते हैं। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।